हेलो गाइज दिस इस मी अंकुर पात्या है वेलकम टू आवर चैनल शेयर मार्केट एनलिस गाइज बात करने वाला हूं लोगों का फेवरेट स्टॉक रहा था ये अभी भी है बट अब थोड़ा नेगेटिव साइड पे क्योंकि स्टॉक में लोगों की पोजीशन बहुत ही उपर के लेवल से फस गई है इस टॉक में करेक्शन भी काफी बड़ी आ चुकी है मैं बात करना हूं IRCTC के स्टॉक के बारे में इंडियन रेलवे कैटरिंग और टूरिजन कॉर्परेशन लिमिटेड के बारे में ये स्टॉक क्या एक खरीदने का मौका है या फिर ये स्ट पर ये स्टॉक ट्रेड करता है आगे डीटेल में मैं बताऊंगा आप सभी के साथ प्राइस टु बुक वैल्यू बगेरा भी बट सवाल यही तेरह सो वाला चैसो अनंदचास में क्या खरीदना चाहिए क्या ये मौके है क्योंकि कल आप सभी ने दो दिन पीछे जी बिजन यही दिख रही है और टिकेट बुकिंग में थोड़ा सा कहते हैं शेयर बढ़ा है तो इसके मामले में मैं आप सभी के साथ कुछ चीजा शेयर करने वाला हूं आज के सेशन में कुछ लेवल्स अगर किसी के पास ये शेयर है तो और अगर कोई खरीदना चाहता है तो क्या उसको लेना चाहिए इस ही के बारे में बात करेंगे वीडियो का आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे तो प्लीज को सब्सक्राइब कर ले नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दे त सिक्स फिफ्टी रुपीज की क्लोजिंग आज के सिशन में आपने देखिए फ्लैट तु पॉजिटिव बंद बढ़कर अगबग क्लोजिंग देता हुआ दिखाया है वालियम्स बिल्कुल गायव हो चुके हैं स्टॉक मैं से जहां पर स्टॉक में बहुत अच्छे वालि यहां खरीदना चाहिए यह नहीं खरीदना चाहिए इसके बारे में बात करता हूँ 649 रुपीज के लेवल्स पर यह स्टॉक ट्रेड करता है मेरे साब से यह बाइं की अपॉर्शन एक मॉनोपॉली बिजनेस है एंड जो लॉंग टम के लिए मॉनोपॉली एंड लॉंग के लिए काफी बहतरी ने स्टॉक है मार्केट इसको वेल्यूशन भी है इसलिए देगा क्योंकि कॉम्पेटिशन तो यहां बिल्कुल है ही नहीं एंड सेकंड तिंग इस स्टॉक में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं के वाल एक चीज को छोड़गी गवर्मेंट की खुद की क्योंकि गवर्मेंट का इस तो कोई भी नहीं नहीं ला सकते हैं इसे बीच में आप सभी नहीं एक नहीं देखा इस तो 50% एक दिन में करेक्ट हो गया एंड सेकंड देखिए इस तो नहीं वापस करा गया टिकेट गुगिंग का जो माहां हाफ प्रॉफिट शेरिंग ता उ पाई वह ज्यादा टाम नहीं हुआ है आप जितना टाम हुआ उतने देखेंगे अगर 2019 से अगर आप देखने की कोशिच करें तो 155 वाला 649 अभी भी आपको 316 परसेंट के रिटन्स हैं उपर से यह स्टॉक आदा रह गया है तब इस टॉक ने मल्टी बैगर रिटन्स बन रुपे जुटाएंगे ओफेस के द्वारा तो वह कही ना कहीं ओवर रहेंगे स्टॉक पे मैं आपसे स्टार्टिंग से कह रहा हूं जब तक वह ओवर रहेंगे तब तक आप इसे स्टॉक में थोड़ा सा प्रॉब्लम रह सकती है एक बार ओफेस आ जाए खातम हो जाए उ पहले की बात कर रहा हूं मैं तो ओफेस आने के बाद स्टॉक में आप सभी ने जो है काफी टैम तक लगबग में 2020 से लेके स्टॉक आप सभी ने कंसर रिलेशन देका जैनवरी तक यहानी मैं जून जुलाई अगस सेप्टमबर टूब नव अमद दिसमद जैनवरी लगब नौ महीने का आप सभी ने कंसर रिलेशन देखा उसके बाद स्टॉक में जो तेजी देखी आप सभी ने लगबग अगर अभी के प्राइस के साब से बात कूँ तो 290 से स्टॉक भागना स्टाट हूं लगबग 1200 तक गया यह स्टॉक की खास यात है कि जब चला था तो सब देखी तेजी इसकी एंड यह तेजी आपको आने वाले टाइम में दुबारा भी दिखेगी एंड बहुत सारे मोनोपोली स्टॉक से वह आदे रह गए हैं यह कुछ ऐसे मोनोपोली बिजनेसे हैं जहां पर और कॉम्पिटिशन भी है बट फिर भी आदे परसे आदा रह ग हो रहा है मेरे साब से अपॉर्चुन्टिया खरिदारी करने की एंड यह दिक्कत तब तक अगर कुछी का सवाल है कि कब तक रहेगा तो यह दिक्कत तब तक रहेगी जब तक OFS आके कि खतम नहीं हो जाता तब तक इस स्टॉक में हलका फूल का प्रेशर रहेगा मार्केट कि तेजी के साथ ऊपर भी आएगा नीचे भी जाएगा बट जो बड़ी तेजी जिसे कहते हैं आप वन साइड़ वाली वो OFS खतम होने के बाद ही बनेगी तो यह मेरा पूरा व्यू IRCTC के स्टॉक को लेगर होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी थैंक्यू सो मच प एख वीडियू आप पे लिदीज इच बादाब में ऐख वाली आप आप वीडियोगा भीडियोगा थैंक्यूर